हाई गाईस नमस्कार वेल्कम बैक टो माई चैनल तपो की चेन आज में आप लोग देखा गए आम का अच्छार के लिए अधा के लोग आम लिया इसका अच्छा से धो के कट करके लेती हूँ कोट हो गया आम अभी चैनल आईए आप लोगों में इसका रेशिव देखाती हूँ रेशिव के लिए क्या क्या स्वामन लेया पॉंच पुटन करी पत्ता हल्दी पाउडर लाल मेची पाउडर नमक शुखा लाल मेची अध्रक तेल और गूड अभी ग्यास चैनल करके कड़ाई वेटाती हूँ कड़ाई गारम हो गया इसके डालती हूँ तेल शुखा मेर्ची पंच पुटन करी पत्ता है अध्रक अच्छा से फ्राई हो गया अभी इसमें डालती हूँ आम नमक हल्दी मेची पाउटर एक साथ में लिया मेने डाल लिया इसको नमक डालने के बाद आम से पाणी निकलने लगा अभी पांच मेने में छोड़ देया था पांच मेने बाद आम फिप्टी पसंट कूख हो गया अभी में इसमें डालोगी गूर्ट सो से देड़ोस ग्राम तक गूर्ड लिया गूर्ड डालते हूँ गूर्ड डालने के बाद इसको थोड़ा चलाने का चलने के बाद इसमें अच्छा से मेल्ड होता है गूर्ड मेल्ड हो गया एक कप पाणी इसमें डालती हुँ में फ्राच्छा सी कुख होने के लिए अभी दस मिन तक इसको ढंके छोड़ देती हु दस मेंट बाद हो गया आमका अच्छा है रेडी खटा मिठा आमका अच्छा है झालती हुआ झालती हुआ है